हाय एवरीवन, तो आज डिस्कस करेंगे Bombay super hybrid seeds limited के बारे में। और स्टॉक के ऊपर मेरे को क्वेश्चन आया था कि स्टॉक के बारे में बताएं, ये क्वेश्चन है यहाँ पर, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो यूजुअली मैं ऐसी कंपनीज को कवर नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता कि मुझे इस तरह की कंपनीज को एनकरेज करना चाहिए किसी भी तरीके से, नेगेटिवली या पॉजिटिवली। लेकिन ये कंपनी मैं इसलिए एनालाइज कर रहा हूँ क्योंकि एक तो हो सकता है इनकी इन्वेस्टमेंट हो इसमें, और दूसरी चीज़ इसमें लर्निंग बहुत ज़्यादा है रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए। तो अगर आपने इस वीडियो को क्लिक कर दिया तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखना। यूजुअली मैं कहता नहीं हूँ कि आप एंड तक देखो, लेकिन अगर आपने इस वीडियो को क्लिक किया तो इसको ज़रूर देखना, आपको सीखने को बहुत मिलेगा, क्योंकि काफ़ी सारे रेड फ्लैग्स हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा इस कंपनी के अंदर, और जो आप अपने एनालिसिस में भी यूज़ कर सकते हो जब कोई आप दूसरी कंपनी एनालाइज करो खुद से। इस कंपनी के बारे में जान लेते हैं। बेसिकली ये बॉम्बे सुपर हाइब्रिड जो है ये सीड्स की प्रोसेसिंग करती है, groundnut seeds, onion seeds, coriander seeds, gram seeds, तो इनकी प्रोसेसिंग करती है, उनका बाय प्रोडक्ट बना के मार्केट में सेल करती है, और फिर ये साथ साथ एडवाइस करती है फार्मर्स को प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए। ये इनका बिजनेस मॉडल है। और जो मार्केट कैप के अकॉर्डिंगली एक स्मॉल कैप कंपनी है, 2578 करोड़ की इसकी मार्केट कैप है। स्टॉक पी 129 का है जो कि बहुत ज़्यादा है। आर ओ सी 22% का, ये काफ़ी अच्छा है। आर ओ ई 35% का, ये भी काफ़ी अच्छा है। प्राइस टू बुक वैल्यू 45.8 है, ये बहुत ज़्यादा है, मतलब बुक वैल्यू 5 की है स्टॉक की और प्राइस टू बुक 45 का है, मतलब ये तो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएशन है कंपनी का। परसेंटेज प्लेज जो है वो जीरो है, कंपनी ने कोई भी share अपना गिरवी नहीं रखा हुआ। और डेट टू इक्विटी 0.94 है, मतलब कंपनी में डेट बहुत ज़्यादा है। अब बात करते हैं इनके प्रॉफिट एंड लॉस की, और प्रॉफिट एंड लॉस काफ़ी अच्छा लगेगा आपको देखने में। क्यों? क्योंकि जो इनकी सेल्स है आप देखेंगे लास्ट थ्री इयर्स में, तो 2020 में उन्होंने 103 करोड़ किया 38% की ग्रोथ के साथ। फिर 21 में 171 करोड़ किया 65% की ग्रोथ के साथ, काफ़ी अच्छी ग्रोथ रही। 22 में 13% की ग्रोथ करी और 23 में 17% की ग्रोथ रही। मतलब कंपनी की जो ग्रोथ है वो रुकी नहीं है, कंपनी ग्रोथ करती जा रही है, चाहे लास्ट टू ईयर थोड़ी स्लो रही है, लेकिन कंपनी ने अच्छी ग्रोथ करी है। लेकिन अगर आप इनके नेट प्रॉफिट देखेंगे तो वो और भी तेजी से बढ़े हैं, मतलब थ्री करोड़ का प्रॉफिट फिर सिक्स करोड़ हो गया, सिक्स से टेन, फिर सेवेंटी परसेंट से बढ़ गया प्रॉफिट, और कंपनी के मार्जिन भी इंप्रूव हुए हैं। तो प्रॉफिट एंड लॉस तो कंपनी का अच्छा है देखने में। बैलेंस शीट की बात करें तो इनके रिजर्व्स जो है वो 46 करोड़ के हैं अभी, मतलब इनके रिजर्व्स बढ़े हैं लास्ट टू इयर्स के अंदर। इनकी बोरोइंग्स अगर आप देखेंगे तो बोरोइंग्स भी साथ साथ बढ़ रही है, और 16 करोड़, 30 करोड़, 39 करोड़, अभी 53 करोड़ की बोरोइंग्स है कंपनी के ऊपर। उन बोरोइंग्स में अगर आप नजर डालेंगे तो जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स है वन करोड़ है, लेकिन शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स जो है वो इनकी बढ़ती जा रही है, ठीक है। अभी शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स कंपनी के रिजर्व से ज़्यादा है, इसकी वैल्यू एक तो ये एक प्रॉपर रेड फ्लैग है कि रिजर्व से ज़्यादा कंपनी के पास बोरोइंग्स है। दूसरी चीज़, अगर कंपनी के पास कैश इक्विवेलेंट्स होते तो भी हम सोचते कंपनी यहाँ से कैश इक्विवेलेंट से पे कर देगी, लेकिन कंपनी के पास इन्वेंट्री है 114 करोड़ की, और 114 करोड़ की इन्वेंट्री होने का मतलब ये है अगर कंपनी ने 70 करोड़ की इन्वेंट्री से अपनी शॉर्ट टर्म बोरोइंग 39 करोड़ की पहले ही पे कर दी थी तो फिर यहाँ पे इतनी बोरोइंग्स नहीं नजर आती। लेकिन ऑलरेडी इसका क्लियर मीनिंग ये है कि कंपनी की शॉर्ट टर्म बोरिंग्स बढ़ रही है और कंपनी की इन्वेंट्री भी बढ़ रही है। इसका मतलब ये है कि डिमांड कंपनी ऊपर रेवेन्यू में दिखा तो रही है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है और कंपनी के ऊपर बोरिंग्स बढ़ रही है और कैश कंपनी के पास में है नहीं। जो इतना अच्छा रेवेन्यू करने वाली कंपनी, प्रॉफिट करने वाली कंपनी, उसके पास कैश इक्विवेलेंट जो है वो जीरो है, ठीक है। अब बात करते हैं इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो की, जो कि यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं एनएसई की वेबसाइट पे आपको दिखाता हूँ। और इन्वेस्टर पोर्टफोलियो में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न में तो जो प्रमोटर्स है उनके पास 73.27% का स्टेक है जून तक, और पब्लिक के पास 26.73% का स्टेक है, मतलब क्यूआईबी के पास 0% होल्डिंग है। और अब बात करते हैं कंपनी की जो एक और रेड फ्लैग है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये इनके एनुअल रिपोर्ट्स हैं, मतलब अगर आप इनके अनाउंसमेंट देखेंगे तो कंपनी की कोई भी प्रेजेंटेशन नहीं है जिसके अंदर कंपनी ने ये बताया कि उनका फ्यूचर एक्सपेंशन प्लान क्या है या फ्यूचर ग्रोथ क्या है, क्या टेलविंड्स है बिजनेस के अंदर, प्रमोटर्स का क्या व्यू है कंपनी के बिजनेस को लेकर के, जो भी चीज़ें एक प्रॉपर प्रेजेंटेशन में हम सभी कंपनीज में हमें देखने को मिलती हैं, तो वो प्रेजेंटेशन यहाँ पे नहीं है। कंपनी ने सिर्फ एक ये पीडीएफ दे रखी है इनके रिजल्ट की, और इस पीडीएफ के अंदर आप देख सकते हैं ये सिर्फ एक ऑडिटर्स की रिपोर्ट है, ठीक है, जो भी इन्होंने अपडेट्स दिए हैं ये रिव्यू रिपोर्ट है ऑडिटर्स की, यहाँ पे नंबर्स दिए हुए हैं और इसके अलावा कुछ नहीं है। तो ये एक प्रॉपर रेड फ्लैग है, क्योंकि किसी भी कंपनी का अगर कंपनी कॉन्फ्रेंस कॉल नहीं कर रही है, क्योंकि कॉन्फ्रेंस कॉल के अंदर हमें काफ़ी सारी चीज़ें पता लगती है, मैनेजमेंट एक क्लैरिटी देता है बिजनेस के ऊपर, उनके विजन के ऊपर, फ्यूचर एस्पेक्ट्स के ऊपर, क्योंकि इन्वेस्टर्स का काफ़ी पैसा लगा होता है उसके अंदर। मैनेजमेंट प्रेजेंटेशन देता है, प्रेजेंटेशन के अंदर सारी चीज़ें वो लोग बताते हैं कि किस तरीके से उन्होंने लास्ट ईयर सेल करी, क्या उसके अंदर उस सेल्स के अंदर उनका रेवेन्यू मॉडल क्या रहा, कितना परसेंटेज उन्होंने किस मार्केट में कमाया, पूरा ब्रेकअप वो लोग देते हैं उसके अंदर। तो वो सब चीज़ें यहाँ पर नहीं दी हुई हैं। तो ये तो ये कंपनी है, कोई भी अगर ऐसी कंपनी है जो अपनी प्रेजेंटेशन नहीं दे रही है, मैनेजमेंट कोई भी अपडेट नहीं दे रहा है, कोई कॉन्फ्रेंस कॉल नहीं कर रहा है, तो उस कंपनी में कोई क्लैरिटी नहीं होती रिटेल इन्वेस्टर को, ठीक है। आप कहाँ जाओगे investor as a retail investor information लेने के लिए? आप मैनेजमेंट को कॉल करोगे, ईमेल लिखोगे, कोई रिटेल इन्वेस्टर ऐसा नहीं करता, ठीक है। जिनके पास बड़ी होल्डिंग्स होती है वो लोग डेफिनेटली मैनेजमेंट को रीच आउट करते हैं, क्यूआईबी के लोग जिनके पास बड़े फंड्स होते हैं, लेकिन रिटेल को ये सब इन्फॉर्मेशन मिलती है इन्हीं सब चीज़ों से, कॉन्फ्रेंस कॉल या फिर प्रेजेंटेशन के जरिए से, और वो मैनेजमेंट कर नहीं रहा है। तो ये क्लियर रेड फ्लैग है, आप इस तरह की कंपनीज में अपनी इन्वेस्टमेंट ना करें। दूसरी चीज़, इसमें क्यूआईबी की कोई भी होल्डिंग नहीं है। तीसरी चीज़, कंपनी में डेट बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये सभी रेड फ्लैग है इस कंपनी के अंदर। और अब इसके टेक्निकल्स देखते हैं, और टेक्निकल्स में अगर मैं आपको इसका चार्ट दिखाऊं एक बार मंथली लगा करके, तो आप देख सकते हैं 2020 के अंदर अक्टूबर में इसका आईपीओ आया था, और आईपीओ लगभग आप देख रहे हैं काफ़ी लो लेवल पे कहीं इसका प्राइस यहाँ के देखने को मिल रहा होगा आपको नीचे के भाव पे, ठीक है, लगभग फोर्टी रुपीज़ के आसपास। और मैं अगर इसको, इसको डेली चार्ट पे कर दूँ, और डेली चार्ट में आप देखेंगे कि क्या स्टॉक ने तेज़ी दिखाई है, देख रहे हैं आप, मतलब आईपीओ किस भाव पे आया आपके सामने लगभग अट्ठाईस रुपये से नीचे इसका भाव चल रहा है कहीं पीछे, और उसके बाद में स्टॉक ने अच्छी ग्रोथ दिखाई, और फिर ये स्टॉक यहाँ पे देख रहे हैं आप, इसमें uppercircuit लगते गए, कहाँ से किस भाव से, लगभग अड़तालीस के रूप से लेकर के स्टॉक को लेके जाया गया 130 के पास में uppercircuit लगाते हुए, फिर स्टॉक थोड़ा सा नीचे आया और फिर दोबारा से इसमें uppercircuit लगते गए, और स्टॉक यहाँ से देख रहे हो आप लगभग लगभग कितने भाव से, 100 के लेवल से इसको 600 65 के लेवल तक, मतलब सिक्स सेवन टाइम्स इस प्राइस को ऊपर ले जाया गया। कितने दिनों में? नवंबर से लेकर के फेब तक, तीन से चार महीने के अंदर स्टॉक सिक्स टाइम्स कर दिया, छः गुना स्टॉक का भाव हो गया। ऐसा क्या हुआ स्टॉक के अंदर? आपके सामने ऐसा कुछ नहीं हुआ स्टॉक के अंदर। ये बेसिकली आप देख सकते हो नवंबर 2022 और ये उसके बाद का भाव है, ठीक है। 22 में इसने 10 करोड़ का प्रॉफिट किया था, कोई बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट नहीं किया था, 13% की ग्रोथ थी। इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स यहाँ 1 करोड़ फिर 7 करोड़ आ रहा था, तो कोई ऐसा बहुत प्रॉमिसिंग रिजल्ट नहीं आ रहा था, लेकिन uppercircuit लग रहे थे, 6 टाइम्स हो गया प्राइस। यहाँ पे प्रॉपरली क्लियरली इसका क्लियर मीनिंग ये है कि रिटेल इन्वेस्टर को ट्रैप किया गया, उनको दिखाया गया कि देखो कंपनी के अंदर कोई ना कोई इंसाइडर बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन है, कोई न्यूज़ है, तभी ये स्टॉक ऊपर जा रहा है, लोग बाय करते गए। एक हाई बनाया स्टॉक ने, फिर यहाँ वॉल्यूम डंप करना शुरू कर दिया, फिर यहाँ पे एक uppercircuit लगा और फिर ये लोअर लगते गए। देखो अपर और lowercircuit का क्लियर मीनिंग ये होता है कि जब अपर लगता है तो आप स्टॉक को बाय करना ईजी नहीं होता क्योंकि कोई ऊपर के भाव में खरीद रहा है, और जब लोअर लगता है तो आप सेल नहीं कर सकते क्योंकि कोई नीचे के भाव में बेच रहा है। तो अपर और लोअर में बेचना और खरीदना दोनों ही बहुत मुश्किल होता है। तो जो यहाँ पे खरीदता जा रहा था वो फंसता जा रहा था, ठीक है, क्योंकि किसी को लग रहा था हाँ ठीक है मैं ऊपर के भाव में ले लेता हूँ, कंपनी अच्छी है मैं खरीद लेता हूँ। अब खरीदते जा रहे हो और uppercircuit लगता जा रहा है आप, और यहाँ पे जो ऑपरेटर है वो आपको फिर बेचने नहीं देता ईजिली, वो सारा माल अपना जितना उसने यहाँ से खरीदा है थोड़ा बहुत, फिर उसके बाद रिटेल इन्वेस्टर लेता है, फिर रिटेल इन्वेस्टर यहाँ फंस जाता है और ऑपरेटर डंप करके निकल जाता है। और फिर देखो दोबारा से ये uppercircuit लगा रहा है और फिर से lowercircuit लगा रहा है, और अभी कहीं ये यहाँ पर देखो स्टॉक को कंसोलिडेट कर रहा है। हो सकता है ये अभी और नीचे लाए स्टॉक को, यहाँ से और नीचे लेकर के आए स्टॉक को और स्टॉक को अक्यूमुलेट करे और फिर वापस से स्टॉक को ऊपर लेकर के जाए। तो इसमें देखो लर्निंग यही है आप लोगों के लिए कि आप इस तरह की कंपनी से प्लीज़ दूर रहें, अपना hard earned money in companies के अंदर ना डालें। uppercircuit लगना क्लियरली उन्हीं कंपनीज के अंदर समझ में आता है जिन कंपनीज का बिजनेस किसी टेलविंड पे हो, गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसी न्यूज़ आई हो कि हाँ इस बिजनेस को, इस तरीके की इंडस्ट्री को ये तरीके का सपोर्ट मिलेगा, या फिर कंपनी ने कोई बहुत बड़ी कोई डील क्रैक करी हो, कोई उनको बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला हो बिजनेस का, कंपनी का कोई एक्विजिशन हुआ हो, कोई डीमर्जर हुआ हो, उस तरीके की न्यूज़ पे uppercircuit समझ में आता है, या कंपनी का रिजल्ट बहुत अच्छा आया हो, कंपनी ने आउटस्टैंडिंग ग्रोथ कर दी हो, तो uppercircuit लग सकता है। uppercircuit लगने का एक बेस होता है। आप अगर किसी भी कंपनी में uppercircuit लगता हुआ देख रहे हो तो प्लीज़ उसको जाकर के आप पहले एनालाइज करो कि uppercircuit लग क्यों रहा है, क्या रीज़न है उसके पीछे। अगर आपको रीज़न समझ में आए तभी आप उसमें पोजीशन बिल्ड करो, अगर आपको रीज़न नहीं समझ आता तो प्लीज़ उससे दूर रहो, चाहे कंपनी कितनी ही बड़ी कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, क्योंकि ऑपरेटर सभी तरीके की कंपनीज के अंदर थोड़ा थोड़ा गेम अपना करता रहता है और यहाँ तो एकदम सॉलिड ओपन में कर रहा है वो गेम, ठीक है, चार्ट में क्लियरली विजिबल है। और उसके बाद में भी देखो लोगों ने शायद यहाँ पे भी कहीं ना कहीं खरीदा ही होगा ना, तो ये क्लियरली ऑपरेटर ड्रिवन गेम है। और ऑपरेटर देखो यहाँ पर 73% का स्टेक आपने भी देखा ना कि जो मैनेजमेंट के पास में है, तो अगर मैनेजमेंट के पास में इतना बड़ा स्टेक है 73% का, तो ऑपरेटर ऐसे कर कैसे पा रहा है? क्यों? क्योंकि वो कहीं ना कहीं देखो मैनेजमेंट भी इसमें इन्वॉल्व रहता है। अगर ये स्टॉक ऊपर जा रहा है तो मैनेजमेंट क्यों नहीं करेगा? अगर मैनेजमेंट जिसने अट्ठाईस रुपये में स्टॉक बेचा हो वो छः सौ रुपये के भाव पे डंप नहीं करेगा, यहाँ पे डंप कर देगा, यहाँ डंप कर देगा। तो जब मैनेजमेंट चढ़ते हुए भाव पे डंप करना शुरू करेगा ना सेवेंटी थ्री परसेंट में से कुछ कुछ परसेंटेज share, तो ऑपरेटर खुद ट्रैप हो सकता है। ऑपरेटर ट्रैप इसलिए नहीं होता क्योंकि मैनेजमेंट कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रहता है, इंफॉर्मेशन रहती है। तो क्लियरली पंप एंड डंप का गेम है। आप लोग इस तरीके की कंपनी से, चाहे ये हो या कोई भी और कंपनी जो इस तरीके से uppercircuit चलती हो, बिना इंफॉर्मेशन के, बिना किसी नॉलेज के, बिना किसी अपडेट के आप उसमें बाइंग ना करें, अपना हार्ड एंड मनी ना डालें। और जिन्होंने ऊपर के भाव में जो लोग देखो ट्रैप हो गए हैं तो उनके लिए देखो मैं कोई एडवाइस नहीं दे सकता, क्योंकि आप ऊपर के भाव में यहाँ फंसे हो तो आप तो बहुत एक हैवी लॉस में हो गए, ठीक है। अगर आपका लॉस कम है तो ऑफकोर्स आपको इन तरह की कंपनी से बेच करके निकल जाना चाहिए और फ्रेश पोजीशन तो बिल्कुल नहीं बनानी चाहिए किसी को भी। एनालाइज करते हुए लोग कहते हैं टेक्निकल्स नहीं देखनी चाहिए, मैं कहता हूँ टेक्निकल्स में आप ये सब चीज़ें प्लीज़ ज़रूर देखो कि किस तरीके के ये काम कर रहे हैं, कहाँ ये सात गुना हो गया स्टॉक, उसके बाद में आप देखो कहाँ आके भाव आ गया, हो सकता है इससे और नीचे आ जाए ना अभी तो और लॉस हो जाएगा। तो नेट नेट यही है पूरा एनालिसिस, और मैंने आपको जितने भी रेड फ्लैग्स बताए आप इन रेड फ्लैग्स को जरूर नोट करें। किसी भी कंपनीज को एनालाइज करने से पहले इन सभी चीज़ों पर जरूर ध्यान दें, क्योंकि फंडामेंटल खराब होंगे तो वैसे ही कंपनी बेकार है, टेक्निकल खराब होंगे तो कंपनी वैसे ही आपको ट्रैप कर रही है, इंफॉर्मेशन कंपनी के बारे में कोई है नहीं। तो दोनों ही चीज़ें, सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है एनालाइज करते हुए। ऐसा नहीं कि आप एक ही पैरामीटर को देखते हुए कंपनी को खरीद लो, नहीं, आप सभी पैरामीटर्स को कंपनी के चेक करो और फिर अपनी पोजीशंस उस कंपनी में बिल्ड करो। तो नेट नेट यही है पूरा एनालिसिस। अगर आपको इस कंपनी के एनालिसिस के अंदर कोई वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिली हो, आपको सीखने को मिला हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.